मेड्यूकिक ओलाइन में आपका फिर से स्वागत है पीछले लेक्चर में हमने बात करें थी फीजोलोजिकल एनाटमी ओप रेस्पिरेशन आज का हमारा टॉपिक होगा पलमनरी सर्कुलेशन याने कि लंक्स को मिलने वाले ब्लड सप्लाई के बारे में आज हम बात करेंगे स सबसे पहले बात करते हैं इस डाइग्राम की डाइग्राम में आपको उपर लंक्स दिख रहे हैं बीच में हार्ट दिख रहा है और हार्ट से राइट वेंट्रिकल से पलमनरी आर्टरी ओरिनेट हो रही है जो कि हार्ट से लंक्स को डियोक्सिनेटेड ब्लेड सप्लाई कर रही है और वहीं लंग्स से oxygenated blood pulmonary vein के थ्रू हाट में इंटर हो रहा है अब बात करते हैं pulmonary blood vessels की उसमें बात करेंगे हम arteries की कौन-कौन सी arteries होती है जो कि lungs को blood supply करती है दो arteries होती है एक pulmonary artery artery होती है और इक bronchial artery होती है pulmonary arterie जो की deoxyneted blood supply करती करती है lungs को और bronchial artery जो की oxygenated blood supply करती है lungs को कि अब बात करते है pulmonary artery की सबसे पहला point कि है deoxyneted blood supply करती है लंग्स को सेकंड पॉइंट राइट वेंटरिकल से निकलने के बाद में पल्मनारी आर्टरी के दो पार्ट में डिवाइड हो जाती है एक राइट ब्रांच होती है और एक लेफ्ट ब्रांच होती है थर्ड पॉइंट हर एक ब्रांच जिसे राइट ब्रांच जो है वह right lungs में इंटर करेगी pulmonary artery की left branch जो है वह left lung में इंटर करेगी चौता point lungs में इंटर होने के बाद में pulmonary artery further divide होती है small vessels में और finally वह capillary का plexus बनाती है और यही capillary plexus alluli के intimate relationship में होता है 5th point वह इसी capillary plexus से allular gas exchange होती है अब बात करते हैं bronchial artery की तो सबसे पहले यह कहां से orinate होती है तो यह descending thoracic aorta से arise होती है उसके बाद में हमने एक point पड़ी चुके थे कि यह oxygenated blood supply करती है lungs को अब second point यह कौन-कौन से portion को supply करती है तो यह bronchi को supply करती है connective tissue को lungs के stroma को visceral pleura को और pulmonary lymph nodes को supply करती है अब pulmonary blood flow के बारे में अगर बात करें तो चुकि हम जानते हैं कि heart से right ventricle हो या left ventricle हो दोनों से 5 liter blood जो है वो बाहर निकलता है और हमने बात करी कि right ventricle से जो blood निकलता है वो सिर्फ lungs में इंटर होता है यानि कि pulmonary blood flow के अगर बात करें तो वो 5 liter होगा अब pulmonary blood pressure की बात करते हैं सबसे पहले बात करते हैं blood pressure की blood pressure क्या होता है blood pressure वह pressure होता है जो blood exert करता है उसकी blood vessels को यानि कि blood के द्वारा अपलाई किया गया pressure blood vessels पे उसको बोलते हैं blood pressure पल्मनरी ब्लेड प्रेशर की अगर बात करें तो क्योंकि पल्मनरी ब्लेड वेसल्स जो होती है वो बहुत डिस्टेंसिबल होती है इसलिए जो ब्लेड प्रेशर रहेगा पल्मनरी ब्लेड प्रेशर उसकी वेल्यू बहुत कम होती है systolic pressure यानि जब heart systole करता है तब blood कितना pressure exerted करता है उसकी artery तो वह होता है systolic pressure तो systolic pressure की value होती है 25 Mbg और dice-to์lic pressure यानि जब rilax होता है उस condition मेu blood कितना force exerted करता है उसकी wissons पर उसको dice-to- soccer दाता है इसकी value 10 Mbg होती है और population capillary pressure याने कि blood के द्वारा exert किया गया pressure उसकी capillaries पे तो उसकी value same mmHg होती है याने कि 7 mmHg जो कि sufficient होता है gases exchange के लिए अब regulation of pulmonary blood flow की अगरवाद करते है तो सबसे पहला है cardiac output second number पे vascular resistance third nervous factor fourth chemical factor and fifth gravity first बात करते है cardiac output की so pulmonary blood flow is directly proportional to cardiac output याने कि जितना cardiac output होगा उतना ही pulmonary blood flow होगा क्योंकि हमने बात करे थी कि right ventricle से निकलने वाला सारा blood जो है वो लंक्स में जाता है इसलिए जितना cardiac output होगा उतना pulmonary blood flow होगा और cardiac output जो कि खुद charge जो पर depend करता है venus return याने कि पूरी body से जो deoxygenated blood आया वह कितना heart में गया उस पर depend करता है second force of contraction कितने force से heart contract हुआ है वो होता है force of contraction ज्यादा रहेगा force of contraction तो cardiac output भी ज्यादा मिलेगा कि तो pulmonary blood flow is inversely proportional to the vascular resistance यह अभी हमने बात करी और during the condition like exercise जैसे अगर हम exercise करते हैं तो उस condition में वास्कुलर रेजिस्टेंस कम हो जाता है वास्कुलर रेजिस्टेंस अगर कम होगा तो blood flow जो है वो बढ़ जाएगा इंस्पिरेशन अगर होता है जब हम इंस्पिरेशन करते हैं उस समय थोरेसिक प्रेशर जो रहता है याने इंट्रा थोरेसिक प्रेशर वो कम हो जाता है प्रेशर अगर कम रहेगा तो pulmonary blood vessels जो रहेगी वो distant हो जाएगी और अगर pulmonary blood vessels अगर distant हो गई है तो उस condition में pulmonary vascular resistance ज जैसे ही कम होगा तो pulmonary blood flow बढ़ जाएगा नर्वस factor की अगर बात करें तो sympathetic nerve जब जब भी stimulate होगी तो वह pulmonary vascular resistance को बढ़ा देगी by the vasodilation और अगर पेरा sympathetic nerve का stimulation अगर होता है याने vagus nerve का तो वह vascular resistance को कम कर देती है by the vasodilation अब बात करते हैं gravity की हम normal condition के अगर बात करें तो gravity का क्या effect पड़ता है हमारी body के उपर so due to effect of gravity normally in standing position blood pressure in the lower extremity of the body is very high and in the upper part above the level of the heart the blood pressure is low याने कि हम standing position में हैं तो हमारे जो lower extremities है उसमें blood pressure ज्यादा होगा और हमारे heart के उपर वाला जो portion है वहाँ पे blood का pressure कम होगा यही की यही condition होती है हमारे lungs में भी हमारे lungs में तीन zone पन जाते हैं सबसे उपर वाला होता है area of zero blood flow सेकंड नमबर पे area of intermittent blood flow थर्ड पे area of continuous blood flow अब एक एक area के हम बात करेंगे सबसे पहले बात करते हैं अपिकल जोन की या जिसको हम zone 1 बोल देते हैं तो जनरली pulmonary capillary pressure और allular pressure लगपक बराबर होते हैं अगर कुछ इसी condition हो जाए जहांपे pulmonary capillary pressure कम हो जाए और allular pressure बढ़ जाए सिद्धी सी बात है अगर allular pressure बढ़ गया और pulmonary capillary pressure कम हो गया है तो उस condition में जो भी capillary होगी वो collapse हो जाएगी याने कि allulai तक blood नहीं जा पाएगा और इसी zone को हम zero blood flow कहते हैं area of zero blood flow याने इस condition में कोई blood flow नहीं होगा क्योंकि हमारी capillary जो है वो collapse हो चुकी है उनमें pressure बहुत कम था तो हमारी capillary collapse हो चुकी है अब इन condition में क्या क्या हो सकता है there is no gas exchange in this zone of the lungs याने कि इस zone में कोई भी gaseous exchange नहीं होगा इसलिए हम इस part को physiological dead space भी खाते हैं क्योंकि यहाँ पर कोई भी gaseous action नहीं हो रहा है it may lead to growth of the bacteria particularly tubercle bacilli इसलिए उस part में bacteria की growth होने लग जाती है जो कि tubercle bacilli bacteria होते हैं उनकी growth होने लग जाती है और हम जानते हैं कि tubercle bacilli जो होते हैं यह tuberculosis cause करते हैं इसलिए यह portion जो होता है tuberculosis के लिए बहुत susceptible होता है यह zone 2 की बात करते हैं तो इस condition में alluli का pressure कम होता है during the systole और जादा होता है during the diastole pressure in the alluli is less than the pulmonary systolic pressure and more than the pulmonary diastolic pressure याने कि systole के time तो blood flow हो जाएगा alluli में पर diastole के time blood flow नहीं हो पाएगा blood flow to the alluli increases during the systole and decreases during the diastole इसलिए इस area को हम area of intermittent flow बोल देते हैं zone 2 को हम area of intermittent flow बोलेंगे अब बात करते हैं lower portion की याने सबसे नीचे वाला जो portion है lungs का उसकी जिसको हम zone 3 भी खा रहे हैं pulmonary artery pressure is high and it is more than the alveolar pressure pulmonary artery का pressure ज़्यादा है alveolar pressure से both during systole and diastole मतलब systole हो या diastole हो दोनों ही condition में pulmonary artery का pressure ज़्यादा है याने कि blood जो है इसमें continuously flow होगा systole हो या diastole हो blood continuously alluli line में transfer होगा और इसलिए इस part को हम area of continuous blood flow भी खहादेते हैं